Hello friends, welcome to online classes. देखिए आज ये जो सीरीज़ चलाई जा रही है, इस सीरीज़ की बात करें तो 2016 में जो रेलवे एनटीपीसी का पेपर हुआ था उन सभी पेपर्स को यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है फ्रेंड्स रेलवे एनटीपीसी की डेट आ चुकी है। अभी देखो दिसंबर की बात करें तो 15 दिसंबर से पेपर लगभग स्टार्ट हो ही जाएंगे, ये मान के चलो, क्योंकि डेट आ चुकी है भाई, दिसंबर कम बता दिया है कंफर्म। तो देखो हमें क्या करना है कि उसके लिए देखो ये पेपर कर लोगे ना प्रीवियस ईयर के 2016 के जो एनटीपीसी के पेपर हुए थे सारे सेट लगा लोगे तो उससे एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो इसलिए देखो ये जो सीरीज चलाई जा रही है, देखो यहाँ पे जीके जीएस का जो सेशन है, मतलब कि जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं दो हज़ार सोलह एनटीपीसी में उनको भी कवर कराया जाएगा, साथ ही रीजनिंग के जो भी पूछे गए हैं उनको भी कवर कराया जाएगा और मैथमेटिक्स के जितने भी पूछे गए हैं उनको भी कवर कराया जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स देखिए वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखिएगा और ये जो सीरीज चलाई जा रही है इनके साथ कंटिन्यू बने रहिएगा, क्योंकि आप लोगों की तरफ से जब पॉजिटिव रेस्पॉन्स रहता है ना तो हम और अच्छा आपके लिए कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलो बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं सेशन को, देखते हैं पहला क्वेश्चन। अच्छा एक चीज़ और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी, देखो ये जो पेपर हमने लिया है रेलवे एनटीपीसी का 28 मार्च 2016 को जो पेपर हुआ था सेकंड शिफ्ट का, उसके क्वेश्चन यहाँ पे रखे गए हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है आपके सामने कि गौतम बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था? बोधगया, अमरनाथ, कुशीनगर या फिर लुम्बिनी। तो फ्रेंड्स गौतम बुद्ध की बात करें तो इसको ज्ञान प्राप्त हुआ था बोधगया में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, करेक्ट आंसर हो जाएगा बोधगया। जन्म का पूछे तो लुम्बिनी, ये भी ध्यान रखना है। तो देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपके सामने कि खो खो के खेल में जो खो खो खेलते हैं तो खो खो के खेल का एक तरह से हमें बता बताना है कि भाई खो खो खेल खेलते समय मैदान में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देखिएगा। यहाँ पे देखो मैं ट्रिक भी बताऊंगी जिससे ये अच्छे से याद हो जाएगा। फ्रेंड्स खो खो के खेल की बात करें तो मैदान में खो खो जब हम खेलते हैं तो प्रत्येक टीम में खिलाड़ी कितने होते हैं? नौ खिलाड़ी होते हैं। अब देखो इसको आप याद कैसे करोगे, यहाँ पे मैं एक ट्रिक लिख रही हूँ, आप चाहो तो आप लिख लेना। देखो पोबास वाली, पोबास वाली ने जिम खोली, बस इतनी सी ट्रिक है। क्या है? पोबास वाली ने जिम खोली। अब देखो यहाँ पे करना क्या है, देखो चार से काउंटिंग स्टार्ट करनी है। जैसे मैं यहाँ पे लिख दूँ चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए पो, पो से क्या हो गया? पोलो। पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? चार होते हैं। बास, बास से क्या हो गया? बास्केटबॉल, जिसमें कितने खिलाड़ी होते हैं? प्रत्येक टीम में पांच खिलाड़ी होते हैं मैदान में, मतलब कि जब खेलते हैं ना उस टाइम में। फिर वॉलीबॉल की बात करें तो प्रत्येक टीम में छह खिलाड़ी होते हैं। फिर नेटबॉल की बात करें तो प्रत्येक टीम में सात खिलाड़ी होते हैं। फिर जिम्नास्टिक की बात करें तो प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? आठ खिलाड़ी होते हैं। और खो खो से क्या हो गया? खो खो। तो खो खो में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं फ्रेंड्स? नौ खिलाड़ी होते हैं।
ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है कि इंटरनेशनल योगा डे कब मनाया जाता है। इंटरनेशनल योगा डे की बात हो रही है, ऑप्शंस हैं 21 मार्च, 21 जून, 21 सितंबर या फिर 21 जुलाई। तो देखो हर साल इंटरनेशनल योगा डे की बात करें तो ये मनाया जाता है 21 जून को, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन लिया गया है कि जो राइटर्स एक समाचार एजेंसी है। देखो कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि राइटर्स क्या है, तो यहाँ पे आपको आंसर करना होगा एक समाचार एजेंसी है। हमें इसका हेडक्वार्टर बताना है कि इसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है। ऑप्शन है यूके, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया या फिर भारत। तो देखो राइटर्स जो न्यूज एजेंसी है, ये समाचार एजेंसी, इसका मुख्यालय यूके में, यूनाइटेड किंगडम में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है पद्मश्री के बारे में पूछा गया है कि पद्मश्री से सम्मानित किए जाने वाले पहले हॉकी खिलाड़ी का नाम आपको बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कीजिएगा। ऑप्शन है Dhyanchand, Balbir Singh senior, Leslie Walter, Claudius Dhanraj Pillay. तो फ्रेंड्स पद्मश्री से सम्मानित किए जाने वाले पहले हॉकी खिलाड़ी की बात करें तो ये है बलबीर सिंह सीनियर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जो है ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन है अब्दुल कलाम, विक्रम साराभाई, राकेश शर्मा या फिर होमी भाभा। तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम की बात करें तो इसका जनक कहा जाता है विक्रम साराभाई को। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जो है ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या पूछा है कि लोकसभा के पहले अध्यक्ष का नाम पूछा गया है, कौन थे? लोकसभा की बात हो रही है फ्रेंड्स, पहले अध्यक्ष के बारे में पूछा गया है कौन थे? जीवी मावलंकर, सुमित्रा महाजन, एस राधाकृष्णन या फिर राजेंद्र प्रसाद। लोकसभा के पहले स्पीकर की बात करें, पहले अध्यक्ष की, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जीवी मावलंकर। देखो आपने अगर ऑप्शन ए राइट आंसर दिया है तो आपका बिल्कुल सही आंसर है, जीवी मावलंकर लोकसभा के पहले स्पीकर थे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपसे पूछा है अजंता और एलोरा की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? फ्रेंड्स देखो यहाँ पे ये तो आपको पता ही है कि 28 मार्च 2016 को जो रेलवे एनटीपीसी का पेपर हुआ था उसका सेकंड शिफ्ट का ये पेपर है। लेकिन इसके अलावा इस क्वेश्चन की बात करें तो एसएससी और भी जो रेलवे के जो भी पेपर हो, चाहे ग्रुप डी का हो, चाहे एएलपी का हो, चाहे जेईएन का हो, चाहे बैंकिंग सेक्टर का हो, उनमें ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है। अजंता और एलोरा की गुफाओं की बात करें तो किस राज्य में स्थित है? ये है महाराष्ट्र में। तो आंसर हो जाएगा option B Maharashtra correct answer हो जाएगा। और महाराष्ट्र की बात करें तो कैपिटल क्या है महाराष्ट्र की, ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि राजधानी भी पूछी जाती है। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई और यहाँ पे मध्य प्रदेश की बात करें तो राजधानी क्या है, मध्य प्रदेश की है भोपाल, मणिपुर की इम्फाल है, उत्तर प्रदेश की लखनऊ है। नेक्स्ट।
किस देश का स्वतंत्रता दिवस 4 जनवरी को मनाया जाता है? पाकिस्तान, म्यांमार, मलेशिया या फिर इंडोनेशिया? तो देखिए यहाँ पे बात करें म्यांमार की, तो म्यांमार जो है इसका स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? 4 जनवरी को मनाया जाता है, याद रखना है म्यांमार। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? यहाँ पे बोला है एशियाई खेलों का बोला है कि स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी का नाम पूछा जा रहा है। तो एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक यानी गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला की बात करें तो इनका नाम है कमलजीत संधू। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी कमलजीत संधू। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रविड़ मुनेत्र ये कंडम यानी कि डी एम जो डी एम के है इसकी स्थापना, यानी कि देखो एक बात करें बात करें कि भाई इसकी तो क्या है ये, तो भाई ये एक पॉलिटिकल पार्टी है, तो हमें बताना है कि इसकी स्थापना किसने की थी। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा किसने की थी, द ये ये देखो फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं, तो इसकी जो फुल फॉर्म है द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, इस ये जो पॉलिटिकल पार्टी है इसकी स्थापना की थी सी एन अन्नादुरई ने, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, रविंद्रनाथ टैगोर किस रविंद्रनाथ टैगोर जो है इनको किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है। ऑप्शन है 1911, 1923, 1913 या फिर 1941। रविंद्रनाथ टैगोर की बात करें तो इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था 1913 में, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी 1913 आपको याद रखना है। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से बताना है फ्रेंड्स कि क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा आ, सबसे बड़ा देश कौन सा है क्षेत्रफल की दृष्टि से। ऑप्शन है रूस, कनाडा, भारत या फिर चीन। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आ, क्या हो जाएगा, कनाडा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा है और वो भी कौन सा पूछा है, दूसरा सबसे बड़ा देश, तो आंसर होगा कनाडा। कनाडा की बात करें तो राजधानी भी आपको पता होनी चाहिए, ओटावा इसकी राजधानी है। रूस की भी राजधानी आपको पता होना चाहिए, तो देखो मॉस्को रूस की राजधानी है और चीन की है बीजिंग, और इंडिया का तो आपको पता ही होगा न्यू दिल्ली। नेक्स्ट, किस देश ने यूएसए को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी भेंट किया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें उस देश का नाम बताना है जिस देश ने यूएसए को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी भेंट किया था। ऑप्शन है जर्मनी, फ्रांस, इंग्लैंड या फिर भारत। तो फ्रेंड्स यूएसए को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी की बात करें तो फ्रांस ने भेंट किया था, तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस। फ्रांस की राजधानी भी आपको पता होनी चाहिए, पेरिस की राजधानी है। और मुद्रा की बात करें तो मुद्रा भी आपको याद रखनी यूरो। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि भारत में सबसे पुराना बांध कौन सा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कीजिएगा, यहाँ से कई क्वेश्चन हम करने वाले हैं। भारत का सबसे पुराना बांध पूछा है, इसके लिए ऑप्शन है नागार्जुन सागर बांध या फिर अलमाटी बांध या फिर इंदिरा सागर बांध या फिर ग्रैंड एनिकट एन ये एनिकुट या फिर कल्लानाई। तो यहाँ पे आंसर बताना है इस क्वेश्चन का। तो भारत का सबसे पुराना बांध जो है वो है ग्रैंड एनिकुट, जिसको कल्लानाई भी बोलते हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अब फ्रेंड्स देखिए एक और चीज यहाँ पे बताते हैं, अगर भारत का देखो सबसे ऊंचा बांध पूछा जाए ना, सबसे ऊंचा बांध, तो उस केस में आपका आंसर होगा टिहरी बांध। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ टिहरी बांध जो है ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। और भारत का अगर सबसे लंबा बांध पूछा जाए तो उस केस में आप आंसर करोगे हीराकुंड, हीराकुंड बांध है ना। हीराकुंड तो सबसे लंबा है जो कि उड़ीसा में, और सबसे भारत का सबसे ऊंचा बांध है टिहरी जो कि है उत्तराखंड में भागीरथी नदी पे। नेक्स्ट देखिए, डेनमार्क की राजधानी बतानी है क्या है, कोपनहेगन, ब्रिस्टल, सिडनी या फिर केनबर्रा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कोपनहेगन जो है ये डेनमार्क की राजधानी है। डेनमार्क की राजधानी क्या है, कोपनहेगन, ऑप्शन ए। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑप्शन है आठ, नौ, दस या फिर ग्यारह। तो फ्रेंड्स भारतीय संविधान की बात करें तो जब भारतीय संविधान बना तो भारतीय संविधान में टोटल ग्यारह जो मौलिक अधिकार है इनका उल्लेख किया गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ग्यारह। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे ज्यादा ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पुरुष रिकॉर्डर किसके नाम है? पुरुष रिकॉर्ड की बात हो रही है कि भाई सबसे ज्यादा ऑस्कर पुरुष जीतने वाला जो रिकॉर्ड है, पुरुष रिकॉर्ड, ये किसके नाम पे है? ऑप्शंस देखिए, वाल्ट डिज्नी, स्टीवन स्पेलबर्ग या फिर रिडले स्कॉट या फिर जोसेफ एम न्यूमैन। तो देखो सबसे ज्यादा ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाला जो पुरुष रिकॉर्ड की बात करें तो ये वाल्ट डिज्नी के नाम पे है। तो राइट आंसर होगा option A Walt Disney. Next देखिए, आपको बताना है विद्युत यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी जो है इसकी एसआई यूनिट पूछिए, विद्युत आवेश का, विद्युत आवेश का एसआई यूनिट पूछी गई है। तो फ्रेंड्स विद्युत आवेश की बात हो रही है तो आपका आंसर हो जाएगा कूलम, ऑप्शन बी जो है ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। वोल्ट की बात करें तो ये वोल्टेज की यूनिट है, वोल्टेज की मात्रा का है, ये भी ध्यान रखना है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पक्षियों का अध्ययन, पक्षियों का यानी स्टडी ऑफ बर्ड्स, इसकी बात हो रही है किसे कहा जाता है, मतलब कि या फिर यूं कहें कि जो पक्षियों का अध्ययन किसमें किया जाता है। तो फ्रेंड्स आपका आंसर होगा ऑर्निथोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी यहाँ पे राइट आंसर है, जिसमें किसका अध्ययन किया जाता है, पक्षियों का। एंटोमोलॉजी की बात करें तो इसमें कीटों का अध्ययन किया जाता है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपसे पूछा है कि इस ब्रह्मांड में दूसरा प्रचुर मात्रा में सबसे ज्यादा जो तत्व मिलता है वो तत्व कौन सा है।
हाइड्रोजन, हीलियम, नाइट्रोजन या फिर आयरन। तो देखो ब्रह्मांड में दूसरा प्रचुर मात्रा में मिलने वाला जो तत्व है वो तत्व है हीलियम। और देखो हीलियम की बात करें तो जो आदर्श गैस होती है, नोबल गैस जो होती है, आ, उनमें आ, उनमें से सबसे हल्की गैस है ये, और इसको गुब्बारों में भी भरा जाता है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि गुब्बारों में जो गैस भरी जाती है वो कौन सी होती है, तो हीलियम होती है। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एथेनॉल किससे प्राप्त होता है? एथेनॉल की बात हुई है किससे प्राप्त होता है? चावल, सूरजमुखी, गन्ना या फिर पेट्रोल। तो एथेनॉल की बात करें तो ये प्राप्त होता है गन्ना से, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा जा रहा है विटामिन ए के बारे में कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है। ऑप्शन है रतौंधी, बेरी बेरी, एनीमिया या फिर ट्यूबरक्लोसिस यानी कि टीबी। तो राइट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन ए, क्योंकि विटामिन ए की बात हो रही है और इसकी कमी से जो रोग होता है नाइट ब्लाइंडनेस, जिसको हिंदी में बोलते हैं रतौंधी। और देखो विटामिन ए जो है इसका रासायनिक नाम आपसे पूछा जाए तो आपका आंसर होगा रेटेनॉल। रेटेनॉल इसका रासायनिक आंसर है, मतलब रासायनिक नाम है। और इसका सबसे बेस्ट सोर्स जो है विटामिन ए का वो क्या है, गाजर, ये भी ध्यान रखना है। बेरी बेरी जो है विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है और एनीमिया यानी कि खून की कमी ये रोग होता है विटामिन बी सिक्स की कमी के कारण। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा है लीवर पर वह बिंदु कौन सा है जो अपने स्थान पर स्थिर रहता है। ऑप्शन है प्रयास, भार, फलक्रम या फिर कोर। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, फलक्रम राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोटापे को नापने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है पीएमआई, बीएमआई, एएमआई या फिर केएमआई। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, बीएमआई राइट आंसर है। मोटापे को नापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? बीएमआई का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, डॉल्फिन, डॉल्फिन का जो समूह होता है, ग्रुप होता है, उसको क्या कहते हैं? इसके लिए ऑप्शंस हैं गैंग, पॉन्ड या फिर कॉलोनी या फिर स्टूल। फ्रेंड्स काफी बार पूछा जा चुका है, तो आपका आंसर होगा पोड, यहाँ पे राइट आंसर होगा। डॉल्फिन जो होती हैं इसका जो समूह होता है उसको पोड कहते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लाइक कीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि देखो लाइक शेयर करने में आपका कुछ नहीं जाता, लेकिन हम मोटिवेट होते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। चलो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पोलियो के टीके की खोज किसने की? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है एसएससी, पुलिस, रेलवे, इन सभी में। तो देखो पोलियो के टीके की खोज की बात हुई है जो कि, कि जोनास, जो जोनास साल्क जो है इनके द्वारा की गई थी पोलियो के टीके की खोज। आंसर होगा ऑप्शन बी। तो देखिए फ्रेंड्स, आज के इस सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं, क्योंकि 28 मार्च 2016 में जो रेलवे एनटीपीसी का पेपर हुआ था, इसमें से जो जीके और जीएस का जो पोर्शन पूछा गया था, जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, उन सभी को हमने कवर कर लिया है। और इसी तरह से रीजनिंग, मैथ्स, ये सारे जिन इनमें जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं सब भी हम कवर कर लेंगे और पूरे सेट कंप्लीट करा देंगे। इससे देखो जो एनटीपीसी का पेपर होगा, अभी आपको पता है, देखो आ, मतलब कि मान के चले हम अक्टूबर नवंबर दो महीने हमारे पास हैं और दिसंबर में पेपर है, जहाँ तक है पंद्रह दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा। तो फिर देखो टाइम भी काफ़ी कम है और इसमें देखो इम्पोर्टेंट चीज़ यही रहेगी कि प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर लगा सको ना, जैसे कि रेलवे जेएन का लगा लो और एएलपी का लगा लो, और फिर ये रेलवे एनटीपीसी के जो प्रीवियस ईयर में जितने पेपर हुए हैं वो सारे लगा लो, ग्रुप डी का लगा लो। देखो सारे जितने भी पेपर है ना वो सारे, कहने का मतलब एक ही है, प्रीवियस ईयर के पेपर जितना लगाओगे उतना ही फ़ायदा रहेगा, बहुत हेल्प मिलेगी बहुत ज़्यादा। तो चलो फ्रेंड्स आज के सेशन को यहीं ख़त्म करते हैं। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बगल में आपको बेल आइकॉन दिखाई दे रहा होगा उस पर क्लिक कर ले। इससे क्या होगा कि जो भी हम वीडियो डालेंगे उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सकेंगे और आपको पता चल पाएगा कि कब कौन सा वीडियो आया है। तो चलो सेशन को यहीं कंप्लीट करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, सी यू अगेन.